Hello everyone, welcome to my channel.
मैं फ्लावर वाला सुंदर सा करवा चौथ स्पेशल थालपोश बना के लाई हूँ और ये बीच में क्यूट सा फ्लावर भी लगाया है। चलिए वीडियो बनानी स्टार्ट करते हैं।
ये मैं टू कलर से बना रही हूँ। ये मैंने हॉबी इंडिया गंगा का थ्रेड लिया है और ये सीज़र है और ये मैंने 2.50 mm का क्रोशिया लिया है।
रिंग बनाएंगे, यहाँ से थ्रेड को ऐसे निकालेंगे, चेन चेन डालेंगे, इसके अंदर ऐसे थ्रेड निकालेंगे, दो का एक करेंगे, ऐसे थ्रेड निकालेंगे, दो का एक करेंगे, सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, एक दो तीन
चार
पाँच छः सात आठ। हमने आठ सिंगल क्रोशिया बना लिए। इसको टाइट कर देंगे। फर्स्ट वाली चेन से ऐसे क्रोशिया को निकालेंगे,
स्लिप नॉट लगा देंगे।
अब एक दो तीन चार चेन डालेंगे और ये साथ वाले चेन में डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर एक चेन, फिर इसी में ही उसी के साथ हम एक और डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर एक चेन बनाएंगे, फिर ये नेक्स्ट वाली चेन में यहाँ डबल क्रोशिया, फिर एक चेन, फिर इसी के अंदर एक और डबल क्रोशिया बनाएं, फिर एक चेन बनाएंगे, फिर ये नेक्स्ट वाली चेन नज़र आ रही है उसके अंदर डबल क्रोशिया, फिर एक चेन,
फिर उसी में एक और डबल क्रोशिया बनाएंगे।
एक चेन और एक डबल क्रोशिया, एक में ही हमने दो डबल क्रोशिया बनाए हैं। ऐसे ये राउंड यहाँ तक कंप्लीट करेंगे। यहाँ वन चेन डालेंगे और वन टू थर्ड वाली चेन में
इसे स्लिप स्टिच से ज्वाइंट कर देंगे।
यहाँ पर एट सिंगल क्रोशिया था और यहाँ सिक्सटीन डबल क्रोशिया बन गया। One two three four five six chain डालेंगे। डबल क्रोशिया है, इसके ऊपर जो चेन है इसमें
डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे।
फिर एक दो तीन चेन डालेंगे।
इसके ऊपर ये जो डबल क्रोशिया है, डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे।
फिर एक दो तीन चेन डालेंगे और ये नेक्स्ट वाले डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर एक दो तीन चेन, ये जो डबल क्रोशिया है इसके ऊपर डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे।
फिर एक दो तीन चेन,
ये जो साथ वाला डबल क्रोशिया है ये डबल चेन के अंदर में डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर एक दो तीन चेन, फिर ये नेक्स्ट वाला डबल क्रोशिया है, इसके ऊपर
चेन में डबल क्रोशिया बनाएंगे।
ऐसे ही तीन तीन चेन डालते हुए ये राउंड ऐसे ही कंप्लीट कर लेंगे। राउंड कंप्लीट हो गया। अब यहाँ वन टू थ्री चेन डालेंगे और यहाँ
एक दो तीन
वाले चेन में इसे स्लिप स्टिच से ज्वाइंट कर देंगे। वन टू
थ्री चेन डालेंगे,
स्पेस में डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर इसी में एक और डबल क्रोशिया, ये तीन डबल क्रोशिया बन गए।
फिर एक दो चेन डालेंगे और ये नेक्स्ट वाले
डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर इसमें एक और डबल क्रोशिया, फिर इसी के अंदर एक और डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर एक दो चेन डालेंगे,
नेक्स्ट वाले में डबल क्रोशिया के ऊपर डबल
डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर इसी में एक और डबल क्रोशिया, फिर इसी स्पेस में एक और डबल क्रोशिया बनाएंगे।
एक ही स्पेस में तीन डबल क्रोशिया और दो चेन।
फिर ये नेक्स्ट वाले में इसमें भी तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे, दो तीन, ऐसे ही बनाते हुए ये राउंड कंप्लीट कर लेंगे।
ये हमने दो चेन डाली। अब ये वन टू थ्री थर्ड वाली चेन में स्लिप स्टिच से ज्वाइंट कर देंगे।
ये राउंड कंप्लीट कर लिया। अब नेक्स्ट राउंड में
ये हम नेक्स्ट वाले डबल क्रोशिया के ऊपर सिंगल क्रोशिया करेंगे,
फिर एक दो तीन चेन डालेंगे,
फिर ये नेक्स्ट वाले डबल क्रोशिया के ऊपर यहाँ डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर ये स्पेस में डबल क्रोशिया बनाएंगे। पहले हमने यहाँ तीन डबल क्रोशिया बनाए हैं, इसमें फोर डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये थ्री की चेन काउंट करेंगे तो ये फोर हो जाएंगे।
फिर एक दो चेन, फिर ये इसको स्किप करेंगे,
ये नेक्स्ट वाले में डबल क्रोशिया बनाएंगे,
फिर यहाँ नेक्स्ट वाले में डबल क्रोशिया, अंदर स्पेस में दो डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक, फिर इसी के अंदर एक और दो, ये चार डबल क्रोशिया बन गए। फिर यहाँ एक दो चेन डालेंगे, फिर इसको स्किप करेंगे, ये नेक्स्ट वाले में डबल क्रोशिया, एक दो,
इसके अंदर
ये तीन हो गए। फिर इसी में एक और डालेंगे, ये चार डबल क्रोशिया और दो चेन, ऐसे ही बनाते हुए ये राउंड भी कंप्लीट कर लेंगे। ये चार डबल क्रोशिया बन गए। अब एक दो चेन डालेंगे, ये वन टू थ्री थर्ड वाले चेन में स्लिप स्टिच से ज्वाइंट कर देंगे।
नेक्स्ट वाले में स्लिप स्टिच करेंगे,
नेक्स्ट रो बनाएंगे,
फर्स्ट वाला स्किप करेंगे और सेकंड वाले में वन टू थ्री चेन डालेंगे, फिर नेक्स्ट वाले में डबल क्रोशिया बनाएंगे।
फिर ये डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया,
फिर यहाँ एक डबल क्रोशिया इस स्पेस में, इस स्पेस में हम दो दो डबल क्रोशिया बनाते जाएंगे।
ये एक दो का स्पेस देंगे। फिर ये फर्स्ट स्किप करेंगे, सेकंड वाले में डबल क्रोशिया बनाएंगे,
फिर एक दो चेन
स्किप करेंगे। नेक्स्ट वाले डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे। वन टू थ्री, इस स्पेस में दो बनाएंगे, फोर फाइव,
फिर वन टू
इसको स्किप करेंगे सेकंड वाले के ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर ये नेक्स्ट वाले में डबल क्रोशिया, फिर ये स्पेस में डबल क्रोशिया, फिर एक और डबल क्रोशिया, दो डबल क्रोशिया बनाएंगे।
ऐसे ही इसमें हमने थ्री डबल क्रोशिया बनाया है और यहाँ फोर, यहाँ फाइव, नेक्स्ट राउंड में सिक्स, फिर सेवन, फिर
फिर एट, एट तक बना के इसे कंप्लीट कर लेंगे। ये मैंने एट राउंड बना लिए हैं।
एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ राउंड बनाए हैं। यहाँ से वन टू थर्ड वाली चेन में स्लिप स्टिच से
ज्वाइंट कर देंगे। यहाँ एक
दो तीन चार पाँच चेन डालेंगे।
इसमें एक और दो स्किप करेंगे और थर्ड वाले में डबल क्रोशिया बनाएंगे।
फिर एक दो तीन चार पाँच चेन डालेंगे। फिर एक और दो स्किप करके यहाँ पर सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। फिर एक दो तीन चार पाँच चेन डालेंगे, एक और दो स्किप करेंगे और यहाँ सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। ऐसे ही बनाते हुए ये राउंड कंप्लीट कर लेंगे। अब यहाँ पर इसे स्लिप स्टिच से ज्वाइंट कर देंगे। फिर ये जो अब हमने पाँच की चेन बनाई थी इसके अंदर स्लिप स्टिच करेंगे। फिर एक दो तीन चेन डालेंगे, इसके अंदर डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक दो तीन चार, पाँच डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये एक की चेन हो गई, छः हो गए। अब एक, दो, तीन, चार चेन डालेंगे। ये जो फर्स्ट वाला डबल क्रोशिया बनाया था इसमें स्लिप स्टिच से ज्वाइंट कर देंगे। फिर एक, दो, तीन चेन डालेंगे। फिर इसके अंदर डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन।
इसमें हमने एक और डबल क्रोशिया बनाया, फिर एक, दो, तीन,
तीन चेन डालेंगे। फिर इसी में
स्लिप स्टिच कर देंगे।
फिर एक, दो, तीन चेन डालेंगे। इसमें डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर एक, दो, तीन चेन डालेंगे।
फिर इसी स्पेस में इसे स्लिप स्टिच से ज्वाइंट कर देंगे।
चेन हो गई और चार डबल क्रोशिया बन गए। अब एक, दो, तीन चेन डालेंगे और यहाँ पर स्लिप स्टिच कर देंगे। फिर एक, दो, तीन चेन डालेंगे। फिर इसमें तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन। एक, दो, तीन चेन डालेंगे और इसमें
स्लिप स्टिच कर देंगे।
ये तीन चेन करेंगे और ये जो अब सेकंड वाला पांच चेन डाली थी इसके अंदर
सिंगल क्रोशिया बनाएंगे।
फिर एक, दो, तीन चेन डालेंगे और ये नेक्स्ट वाले में यहाँ पर इसमें डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, फिर एक, दो, तीन, चार चेन डालेंगे और ये फर्स्ट वाले जो डबल क्रोशिया है
इसके अंदर स्लिप स्टिच करेंगे।
फिर एक, दो, तीन चेन डालेंगे और इसके अंदर डबल क्रोशिया बनाएंगे।
एक, दो,
तीन डबल क्रोशिया, फिर एक, दो, तीन चेन डालेंगे। फिर इसमें इसे स्लिप स्टिच कर देंगे। फिर एक, दो, तीन चेन डालेंगे। फिर इसमें तीन डबल क्रोशिया करेंगे। एक, दो, तीन,
फिर एक, दो, तीन चेन डालेंगे
और इसमें स्लिप स्टिच कर देंगे। वन, टू, थ्री चेन डालेंगे। फिर इसमें वन डबल क्रोशिया बनाएंगे।
टू,
थ्री, फिर एक दो तीन चेन डालेंगे, इसमें यहाँ स्लिप स्टिच कर देंगे। अब इसमें जहाँ हमने फाइव डबल क्रोशिया बनाए थे उसमें एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर एक दो तीन चेन डालेंगे, ये नेक्स्ट वाले में यहाँ पर स्लिप स्टिच कर देंगे। ऐसे बनाते हुए ये राउंड कंप्लीट कर लेंगे। यहाँ तीन चेन डालेंगे,
फिर ये फर्स्ट वाले डबल क्रोशिया के ऊपर स्लिप स्टिच कर देंगे। एक बार यहाँ स्लिप स्टिच करेंगे, फिर इसको बैक साइड ले जाएंगे। फिर यहाँ एक दो तीन चार पाँच चेन डालेंगे। फिर ये जो फर्स्ट वाले डबल क्रोशिया है इसके ऊपर स्लिप स्टिच कर देंगे। फिर एक दो तीन चार
पाँच छः चेन डालेंगे और यहाँ पर ये जो तीन की चेन है इसके अंदर सिंगल क्रोशिया कर देंगे। फिर एक दो तीन चार पाँच चेन डालेंगे ट्वेल्व डबल क्रोशिया के ऊपर यहाँ सिंगल क्रोशिया कर देंगे। फिर एक दो तीन चार पाँच छः चेन डालेंगे, यहाँ सिंगल क्रोशिया कर देंगे। फिर एक दो तीन चार पाँच चेन डालेंगे,
एक में फाइव एक में सिक्स, ये बनाते हुए ये राउंड कंप्लीट कर देंगे।
जहाँ से स्टार्ट किया था वहाँ पर इसे ज्वाइंट कर देंगे।
अब यहाँ दूसरा कलर लगाएंगे,
यहाँ पर नॉट लगा लेंगे,
ज्वाइंट कर देंगे। यहाँ तीन चेन डालेंगे, एक दो तीन, फिर यहाँ डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक दो तीन चार डबल क्रोशिया और एक ये थ्री की चेन डाली थी तो ये पांच डबल क्रोशिया बन गए। अब यहाँ एक दो तीन चार चेन डालेंगे।
ये फर्स्ट वाली जो डबल क्रोशिया है उसके ऊपर से यहाँ स्लिप स्टिच कर देंगे। फिर एक दो तीन चेन डाल
और इसके अंदर
यहाँ डबल क्रोशिया बनाएंगे,
दो तीन,
तीन डबल क्रोशिया और एक ये थ्री की चेन, चार हो गए। अब यहाँ एक दो तीन चेन डालेंगे और यहाँ पे स्लिप स्टिच कर देंगे। फिर एक दो तीन चेन डालेंगे, फिर इसमें तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे, वन
वन टू थ्री डबल क्रोशिया, फिर वन टू थ्री चेन, फिर इसमें स्लिप स्टिच कर देंगे, फिर वन टू थ्री चेन,
फिर यहाँ पर डबल क्रोशिया बनाएंगे, तीन डबल क्रोशिया, दो तीन, फिर एक दो तीन चेन,
फिर यहाँ पर स्लिप स्टिच कर देंगे। फिर यहाँ पर जहाँ हमने फाइव डबल क्रोशिया बनाए हैं इसके अंदर एक और डबल क्रोशिया बनाएंगे, तो ये सिक्स डबल क्रोशिया बन गए। एक दो तीन चेन डालेंगे, इसमें सिंगल क्रोशिया कर देंगे,
फिर एक दो तीन चेन डालेंगे,
फिर यहाँ नेक्स्ट वाले में डबल क्रोशिया बनाएंगे, one two
three four five double crochet,
एक दो तीन चार चेन डालेंगे
और ये फर्स्ट वाले में यहाँ पर स्लिप स्टिच कर देंगे, फिर
फिर एक दो तीन चेन डालेंगे,
थ्री डबल क्रोशिया बनाएंगे, थ्री डबल क्रोशिया, फिर एक दो तीन चेन, फिर इसमें स्लिप स्टिच कर देंगे, फिर एक दो तीन चेन, फिर यहाँ
डबल क्रोशिया बनाएंगे,
टू थ्री डबल क्रोशिया हो गए,
फिर वन टू थ्री चेन डालेंगे,
फिर यहाँ इसे स्लिप स्टिच कर देंगे, फिर वन टू थ्री चेन, फिर यहाँ थ्री डबल क्रोशिया,
फिर वन टू थ्री चेन डालेंगे और यहाँ स्लिप स्टिच कर देंगे। फिर इसमें जहाँ पांच डबल क्रोशिया बनाए थे एक डबल क्रोशिया बना देंगे,
ये छः डबल क्रोशिया हो गए। फिर वन टू थ्री चेन, ये बैक वाले में यहाँ पर सिंगल क्रोशिया बना देंगे, फिर एक दो तीन चेन, ये नेक्स्ट वाले में यहाँ पर पांच डबल क्रोशिया बनाएंगे।
ऐसे ही बनाते हुए ये राउंड कंप्लीट कर लेंगे। ये राउंड कंप्लीट हो गया। अब वन टू थ्री चेन डालेंगे,
इसके ऊपर यहाँ स्लिप स्टिच से ज्वाइंट कर देंगे, फिर एक और स्लिप स्टिच करेंगे,
फिर इसको टर्न करेंगे,
यहाँ एक दो तीन चार पाँच चेन डालेंगे और यहाँ फर्स्ट वाले में स्लिप स्टिच कर देंगे,
फिर एक दो तीन चार पाँच छः चेन डालेंगे,
जो थ्री की चेन बनाई थी उसमें सिंगल क्रोशिया करेंगे, फिर एक दो तीन चार पाँच चेन डालेंगे, फर्स्ट वाले डबल क्रोशिया के ऊपर इसमें
स्लिप स्टिच कर देंगे।
ऐसे ही बनाते हुए
ये राउंड कंप्लीट कर लेंगे। ये राउंड कंप्लीट हो गया है। अब यहाँ जहाँ से हमने स्टार्ट किया था
यहाँ पर स्लिप स्टिच कर देंगे।
अब यहाँ से
यहाँ से कट कर देंगे। अब यहाँ हम इसमें सेम ऐसे ही टू और राउंड बनाएंगे। इसे बना के मैं आपको दिखाती हूँ। आपने इसको जितना बड़ा करना हो उतने राउंड और बढ़ा सकते हैं, तो ये बड़ा बन जाएगा। ये चार राउंड बना के फिर मैं आपको दिखाती हूँ।
ये देखिए, ये मैंने
इसके टू राउंड्स और डाल लिए हैं।
बहुत ही सुंदर लग रहे हैं, बहुत प्यारा थालपोश लग रहा है। और मैंने ये क्यूट सा बीच में भी फ्लावर लगाया है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर एंड कमेंट ज़रूर करें।
अगर आप मेरी वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। Thanks for watching, bye bye, have nice day.